Hi guys and welcome back to Auto Crew. आज आपके आगे लेके आ गए Citroën की C5 Aircross SUV। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या Citroën की C5 SUV आपको कंसिडर करनी चाहिए या फिर नहीं। मार्केट में इसके कई सारे कॉम्पिटिटर्स अवेलेबल हैं। उसके अलावा प्राइस ब्रैकेट के हिसाब से देखें तो कई अदर सेगमेंट्स की गाड़ी भी आप इस प्राइस के अंदर कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों, क्या है खास, क्यों आपको कंसिडर करनी चाहिए ये, आज के इस वीडियो में आपको पता लगेगा। तो सारी जानकारी लेने से पहले मेक श्योर करें लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। और उसके अलावा वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता देता हूँ, सबसे पहले इसके जो प्राइमरी कॉम्पिटिटर्स हैं इंडियन मार्केट के अंदर वो हैं दो। पहली है जीप की कंपस और दूसरी है Hyundai की टूसॉन। दोस्तों, Hyundai Tucson का फेसलिफ्ट बहुत ही जल्दी आने वाला है। जहाँ तक है थर्ड क्वार्टर ऑफ 2022 में Hyundai Tucson facelift आ जाएगी, तब बात करेंगे उस गाड़ी की। पहले पॉइंट की बात करते हैं तो पहले पॉइंट में गाड़ी को मैं छोड़ देता हूँ, सबसे पहले आपको बता देते हैं इस ब्रांड के बारे में। तो दोस्तों, Citroën स्टेलांटिस ग्रुप की एक गाड़ी है और स्टेलांटिस ग्रुप की अगर बात करूँ तो इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा फेमस, नामी गिरामी और लग्जरी ब्रांड्स भी आते हैं, जैसे कि आपका माजराटी हो गया, अल्फा रोमियो, जीप हो गया और इवन क्रिसलर जैसे बड़े बड़े ब्रांड्स इस सेगमेंट के या इनके ग्रुप के अंदर फॉल करते हैं। दोस्तों, इनके ग्रुप की एक और ख़ास बात आपको बता दूं, ये वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट ऑटोमोबाइल ग्रुप है। दोस्तों, जैसे आपने सुना होगा वॉक्सवैगन ग्रुप, स्कॉडा ग्रुप एक बड़ा ग्रुप है जिसके अंदर ऑडी वगैरह भी आ जाते हैं। ऐसे ही Citroën की जो स्टेलांटिस ग्रुप है इसके अंदर कई सारी कंपनीज आ जाती है। एग्जाम्पल्स मैंने आपको दे ही दी हैं। उसके अलावा अगर इनकी हिस्ट्री की बात करें तो नाइनटीन नाइन्टीज़ से Citroën गाड़ियाँ बना रहा है और 100 साल से भी ज़्यादा की हिस्ट्री है इन लोगों के पास गाड़ियाँ बनाने में। अब दोस्तों गाड़ी पे आ जाते हैं और गाड़ी के स्पेसिफिक पॉइंटर्स पे आ जाते हैं कि क्या वो रीजंस रहने वाले हैं जिसके लिए आप इस गाड़ी को ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों इंजन, अब आप लोग बोलेंगे इंजन में क्या है ख़ास बात, तो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, एक normal two litre four cylinder diesel engine है, बट अगर टर्मिनोलॉजी पर जाए तो D W ten F C engine इसे बोला जाता है, जो कि इंडिया में तो बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है, बट इंटरनेशनली बड़ी बड़ी ब्रांड्स जिनका मैंने अभी नाम लिया था वो भी अपनी गाड़ियों में इसी इंजन को शेयर करती है कुछ गाड़ियों के साथ। एग्जाम्पल दे देता हूँ तो अल्फा रोमियो की आपको जो लोअर सेगमेंट की कार्स है उसमें भी यही सेम इंजन देखने को मिलता है। पावर आउटपुट की बात कर लेता हूँ तो 177 PS की पावर और साथ ही 400 न्यूटन मीटर का टॉर्क ये गाड़ी अपने साथ कैरी करती है। दोस्तों, साइज़ में कोई बहुत ज़्यादा बड़ी गाड़ी ये नहीं है, तो उस हिसाब से पावर पिकअप काफ़ी अच्छा रहता है। उसके अलावा ड्राइव मोड्स हैं इसके अंदर, इको, नॉर्मल और स्पोर्ट, और इवन टेरेन रिस्पॉन्स मोड्स भी इसके अंदर दे दिए गए हैं।
अब दोस्तों आ चुका हूँ साइड प्रोफाइल में और दो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स आपको बताने हैं इस गाड़ी के। एक तो है इसकी ग्राउंड क्लियरेंस। तो दोस्तों जनरली आप इस कैटेगरी में देखेंगे तो लगभग लगभग 200 mm की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ गाड़ी आती है, बट यहाँ पे C5 के अंदर कुछ नया है, कुछ अलग है। ये गाड़ी आती है 230 mm की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ, तो आपको इस गाड़ी के कहीं भी टच होने की दिक्कत नहीं आने वाली है। इंडियन रोड्स को आप अच्छे से जानते हैं। और उसके अलावा अगला पॉइंट है कंफर्ट से रिलेटेड। तो दोस्तों जो इसके सस्पेंशन है, प्रोग्रेसिव हाइड्रोलिक सस्पेंशन दिए गए हैं इसके अंदर, जिसके अंदर कुशन और रीबाउंड इफेक्ट दोनों ही दिए गए हैं। और बेसिकली इसके सस्पेंशन कुछ इस तरह से ट्यून किए गए हैं कि जब आप गाड़ी को चलाते हैं तो बड़े से बड़ा बम्प मिनिमल इफेक्ट के साथ आपको अंदर फील होता है। दोस्तों ओवरऑल कंफर्ट के मामले में ये इस सेगमेंट क्या एक सेगमेंट अबव को भी खा जाती है। अब दोस्तों आ जाते हैं थोड़ी सी प्रैक्टिकलिटी पे। तो जब आप एक बड़े साइज़ की गाड़ी लेते हैं तो आपको कहीं ना कहीं थोड़े से प्रैक्टिकलिटी की ज़रूरत भी होती है। तो इलेक्ट्रिक बूट रिलीज़ की बात यहाँ पे मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ इस बूट स्पेस की। तो दोस्तों ये बूट स्पेस आपको नॉर्मली जो अभी दिखाई दे रही है वो है 580 लीटर्स की, और आप रेयर सीट्स को जब फोल्ड कर देते हैं तो 1680 लीटर तक, सॉरी 1630 लीटर्स तक आप इस स्पेस को लेके जा सकते हैं। दोस्तों 1630 लीटर्स की बूट स्पेस कम नहीं होती है किसी भी एस्पेक्ट में। प्लस और प्रैक्टिकलिटी की बात करूँ तो जो सेकंड रो की सीट्स है वो तीन प्रॉपर सीट्स लगाई गई है बजाय किसी बेंच सीट के। तो तीनों सीट्स को आप 33, 33, 33 में फोल्ड कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि है इस गाड़ी की सेफ्टी, बिल्ड क्वालिटी, या आप किसी भी तरह से इसे कोट कर सकते हैं। दोस्तों कोई प्रॉपर सेफ्टी रेटिंग तो नहीं आई है इस C5 Aircross की, बट जो मैंने चलाया, जो मैंने फील किया, तो आपको बताना चाहूँगा इससे कुछ ही टाइम पहले तक मैं XUV 700 drive कर रहा था, जो कि इंडिया की एक मोस्ट सेफ कार में से एक है सेफ्टी रेटिंग के हिसाब से अगर जाए तो। दोस्तों बिल्ड क्वालिटी की जहाँ बात आती है तो ये डोर थर्ड आप सुन पा रहे होंगे। और ओवरऑल मटेरियल क्वालिटी की जहाँ पे बात आती है तो दोस्तों क्वालिटी के मामले में ये गाड़ी मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। ये नहीं कहूँगा बेहतर लगी, बट कहीं ना कहीं XUV 700 के लेवल्स के आसपास ये है। अब दोस्तों आ चुका हूँ इस Citroen C5 Aircross के इंटीरियर की तरफ, और आप देख सकते हैं तो ओवरऑल अगर आपको एक यूनिक लुक चाहिए, ना सिर्फ एक्सटीरियर से बल्कि एक इंटीरियर में भी आपको नई फिनिश चाहिए, अपने स्टीयरिंग पे आप एक नया डिफरेंट लोगो देखना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि लोग आपकी गाड़ी को नोटिस करें, तो फिर ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। प्लस ऐसा नहीं है कि सिर्फ ब्रांड ही रही है, बाकी सब कुछ अलग है या कुछ अनयूजुअल चीज़ें इसके अंदर है। प्रॉपर फीचर लोडिंग गाड़ी के अंदर करी गई है, जैसे कि डिजिटल स्पीडोमीटर है, आपको proper touch screen music system दिया गया है इसके अंदर, एंड्रॉयड ऑटो वगैरह जैसे फीचर्स है, ड्राइव मोड्स दिए गए हैं, ऑटोमेटिक गाड़ी है। दोस्तों इसके अंदर मैनुअल का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा।
अदरवाइज़ आप देखेंगे तो पैनोरामिक सनरूफ वगैरह यहाँ पे लगाई गई है। तो ओवरऑल इंटीरियर से आपको काफ़ी प्लश ये गाड़ी फील होने वाली है। अब दोस्तों, जैसा कि आपको मैंने बताया, यूनिकनेस के लिए आप इस गाड़ी को कंसिडर कर सकते हैं, बट आप में से कई लोगों का ये सवाल होगा कि ये ब्रांड तो इतनी यूनिक है, ज़्यादातर लोगों ने ना देखी है ना सुनी है, स्पेसिफिकली इंडिया के अंदर। तो दोस्तों उसका भी तोड़ है हमारे पास। सबसे पहले तो ये गाड़ी आपको वारंटी देती है अराउंड थ्री इयर्स या फिर वन लाख किलोमीटर्स तक। अब दोस्तों एक लाख किलोमीटर ज़्यादातर लोगों की गाड़ियाँ तीन साल में तो चलती नहीं है, तो बेसिक लोगों के लिए तीन साल वाला कैटेगरी हो गया, पर तीन साल में जनरली गाड़ियों में कुछ नहीं होता है। तो उस हिसाब से अगर देखें तो जिनकी रनिंग ज़्यादा है, एक लाख किलोमीटर वाला जो स्लैब है उनके लिए काफ़ी अच्छा है। उसके अलावा एक्सटेंडेड वारंटी पैकेजेस अलग से अवेलेबल है, और जैसा कि हमें लगता है ऑडी, बी एम, मर्क वगैरह मेंटेनेंस पार्ट में थोड़ी हाई है, तो दोस्तों इस गाड़ी के साथ आपको मेंटेनेंस वगैरह की भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस गाड़ी के साथ आपको मेंटेनेंस पैकेजेस के कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं जो कि दो लाख किलोमीटर्स तक या फिर पाँच साल तक वैलिड रहते हैं। अब दोस्तों लास्ट पॉइंट की बारी है, तो ड्राइविंग के बारे में ना बात करें ऐसा तो हो नहीं सकता। तो दोस्तों रीजंस टू कंसिडर में एक बहुत इंपॉर्टेंट और मेजर पॉइंट है इस गाड़ी की ड्राइविंग। दोस्तों फील और फीडबैक की बात तो अलग है, बाकी आप डिटेल्ड ड्राइव रिव्यू इसका देख के एक एक पॉइंट की बारीकी से जानकारी ले सकते हैं। ओवरऑल अगर बताऊं तो स्पोर्टी नेचर की ये गाड़ी है जिसमें काफ़ी अच्छा पावर पिकअप पंच मिलता है। उस हिसाब से इस गाड़ी की हैंडलिंग, दोस्तों हैंडलिंग के मामले में ये गाड़ी अपनी सेगमेंट क्या बाकी कई सेगमेंट्स को हिला देती है और काफ़ी कॉन्फिडेंस इंस्पायरिंग ये गाड़ी है जब आप इसे चलाते हैं। तो दोस्तों देखा आपने Citroen C5 Aircross के कुछ स्पेसिफिक रीजंस जिसके लिए आप इस गाड़ी को देख सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं over the competitors, over the price. दोस्तों वैसे ये एक ओवर प्राइस्ड गाड़ी है, बट कहीं ना कहीं सी बी यू होने के कारण इस चीज़ को निगलेक्ट किया जा सकता है कि प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है गाड़ी का। बाकी होप करता हूँ आपको इन पॉइंटर्स से थोड़ा सा डिसीजन मेकिंग में मदद मिलेगी कि आपको कौन सी गाड़ी कंसिडर करना एक बेहतर ऑप्शन रहने वाला है। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।